जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul tech Bazaar में। दोस्तों अक्टूबर मंथ स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे Realme 9 Pro Plus 5G device को early access मिल चुका है realme UI 4.0 Android 13 का। एंड यहाँ पे अगर आपके पास Realme 9 Pro Plus 5G device है तो कम्युनिटी भी आप चेक कर सकते हो। वैसे इसकी जो डिटेल है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ए डॉट थर्टीन update आपके पास होना ज़रूरी है। एंड यहाँ पे रोल बैक का भी जो है प्रोसेस लिखी हुई है, अगर आपको बग्स ज़्यादा लगते हैं तो आप रोल बैक कर सकते हो। तो ये बहुत ही कम यूज़र्स को ये update मिला है और इस update का जो साइज़ है 5.22 GB का है और इस update को करने के लिए 10 GB space आपके मोबाइल में होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो सी डॉट जीरो वन यहाँ पे update पुश किया गया है और ये realme UI 3.0 यहाँ पे लिखा है Android 13 के साथ में, बट जो फीचर्स आपको मिलने वाले हैं realme UI 4.0 के ही मिलेंगे। अब ये early access beta update है, इसलिए इसमें बहुत सारे बग्स हो सकते हैं, इसलिए update के पहले यहाँ पे सोच समझ के इससे एक्सेस करिएगा। अब यहाँ पे दोस्तों अबाउट सेक्शन कुछ इस तरह से देखने को मिलता है Realme UI 4.0 Realme 9 Pro Plus 5G device का। और यहाँ पे अबाउट फीचर्स आप देख सकते हो, एक्वामॉर्फिक डिज़ाइन यहाँ पे देखने को मिलेगी एंड यहाँ पे जो फोल्डर्स वगैरह है उसके साइज़ वगैरह आप रिसाइज़ कर सकते हो। पर्सनलाइजेशन सेक्शन में यहाँ पे आपको चेंजेस देखने को मिल सकता है एंड बहुत बड़ा यहाँ पे चेंजेस आपको AOD customization में देखने को मिल जाएगा। साथ ही में दोस्तों यहाँ पे गेमिंग में बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशन आपको देखने को मिलेगा। हाइपर बूस्ट GPA 4.0 का सपोर्ट अब इस update के बाद आपको देखने को मिलेगा, जिससे गेमिंग काफ़ी अच्छी हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं फीचर्स की। तो realme UI 4.0 की ये सारे feature GT2 Pro device beta update में मिले थे, ये सारे features Realme 9 Pro Plus 5G device में मिलने वाले हैं। इसका मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूं, तो इस वीडियो के साथ मैं इसे अटैच कर दे रहा हूं, जिससे कि आपको सारे फीचर्स के बारे में पता चल जाए। दोस्तों चैनल पर नया सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो भाई exclusively Realme GT2 Pro device हमारे हाथ में, इसमें update आया था Android 13 का, इसे हमने कर लिया है। 5.76 GB का ये update था। तो update होने के बाद दोस्तों यहाँ पे चेंजेस आप देख सकते हो। सबसे पहला चेंजेस आपको नोटिफिकेशन पैनल में दिखेगा। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ कि इस तरह का कुछ नोटिफिकेशन पैनल मिलेगा। ये ColorOS 13 and OnePlus के ऑक्सीजन OS 13 के लुक जैसा ये सेम टू सेम यहाँ पे तीनों में ही आपको नोटिफिकेशन पैनल कुछ इसी तरह का देखने को मिलेगा। अपकमिंग realme UI 4.0 में Realme इसे थोड़ा सा कस्टमाइज़ कर सकता है, बट ये जो है ColorOS 13 ही है अभी एक्चुअल में, और अपकमिंग 4.0 realme UI 4.0 में कुछ इस तरह से नोटिफिकेशन पैनल मिलेगा। तो वही नोटिफिकेशन पैनल की अगर यहाँ पे डीप में बात करें तो सबसे पहले आप देख सकते हो वाईफाई और जो मोबाइल डाटा वाला सेक्शन है इसे यहाँ पे थोड़ा सा लॉन्ग कर दिया गया है। एंड यहाँ पे दोस्तों प्लेयर जो है मिनी म्यूज़िक प्लेयर को डाल दिया गया है नोटिफिकेशन पैनल के अंदर। एंड सारे जो आइकॉन्स वगैरह सेव है इसे भी आप चेंज कर सकते हो, लेकिन जो मिनी यहाँ पे म्यूज़िक प्लेयर डाला गया है इसमें आप ट्रैक चेंज कर सकते हो, म्यूज़िक प्ले पॉज कर सकते हो। दूसरा दोस्तों एडिट की बटन यहाँ पे आपको नहीं मिलेगी। थ्री डॉट पे अगर आप टैप करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो एडिट टाइल्स का ऑप्शन है।
जिसमें दोस्तों अगर आप एडिट में जाते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो प्लस माइनस का ऑप्शन आ गया है। जैसे ही आप प्लस करोगे ये ऐड हो जाएगा नोटिफिकेशन पैनल पे। लेकिन अगर हम realme UI 3.0 के बारे में बात करें तो यहाँ पे हमें ड्रैग करके ऊपर की तरफ पहुँचाना पड़ता था, बट यहाँ पे आप ग्रीन जो प्लस है उसमें टैप करोगे तो ये ऊपर की तरफ आएगा एंड माइनस में अगर आप रेड वाले माइनस में करोगे तो ये वहाँ से वो माइनस हो जाएगा नोटिफिकेशन पैनल से। तो भाई पहले की अपेक्षा ये काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट हो गया है। यहाँ पे एक्टिव ऐप का भी ऑप्शन है, अभी यहाँ पे कोई भी एक्टिव ऐप नहीं है। एंड then multi user जो मोड है उसे भी यहीं पे फिट कर दिया गया है। तो यहाँ पे जो एडिट वाला ऑप्शन था इसे हटा के थ्री डॉट पे अगर आप टैप करोगे तो यह वाले ऑप्शंस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो भाई ये है नोटिफिकेशन पैनल जो लेफ्ट वाला realme UI 4.0 का एंड राइट वाला realme UI 3.0 का। तो आपको दोनों में से कौन सा नोटिफिकेशन पैनल अच्छा लगता है कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर से बताइएगा। नोटिफिकेशन पैनल के बाद स्मार्ट साइड बार की बारी आती है। तो स्मार्ट साइड बार आप देख सकते हो कुछ इस तरह से मिलता है जो पहले जैसा ही मिलता है, इसमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं मिलते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको गूगल फीड का ही ऑप्शन मिलता है। वैसे चाइनीज़ वर्जन या फिर ग्लोबल वर्जन में आपको क्विक ग्लांस का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपको क्विक ग्लांस अभी भी इंस्टॉल करना है तो इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाया है, चैनल पे अवेलेबल है। आप जो है realme UI 4.0 का क्विक ग्लांस ऐप इंस्टॉल कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों अगर होम स्क्रीन में लॉन्ग टैप अगर आप करते हो तो वॉलपेपर वाला जो ऑप्शन है आपको सेम टू सेम वैसा ही मोस्टली वॉलपेपर मिलेंगे। बट कैजुअल वॉलपेपर नाम से एक नया फीचर ऐड किया गया है जिसमें लॉक स्क्रीन मैगजीन पे आप अपने खुद की लॉक स्क्रीन मैगजीन लगा सकते हो। तो यहाँ पे टोटल 9 जो है आप वॉलपेपर लगा सकते हो आपके खुद के। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसे मैंने यहाँ पे सेट कर दिया, ओनली 2 ही फोटो को मैंने यहाँ पे सेट किया है। एंड यहाँ पे लॉक स्क्रीन मैगजीन पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो मैंने वॉलपेपर सेट किया वही वॉलपेपर जो है लॉक स्क्रीन मैगजीन में अब दिखाई दे रहे हैं। तो कैजुअल वॉलपेपर नाम का एक नया फीचर जो है ऐड किया गया है जो कि काफ़ी यूज़फुल है। इसके बाद दोस्तों आइकॉन में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे सेम टू सेम आपको realme UI 2.0 3.0 से जैसा ही लुक देखने को मिलेगा यूज़र इंटरफेस। बट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैच वॉलपेपर कलर का एक बीटा फीचर दिया गया है। जैसे ही आप इसे ऑन करते हो जो भी आपका वॉलपेपर है दोस्तों उसी के कलर में यहाँ पे जो आइकॉन है सिस्टम आइकॉन ये यहाँ पे चेंज हो जाएंगे। तो आप देख सकते हो जितने भी सिस्टम आइकॉन हैं यहाँ पे वॉलपेपर से जो वॉलपेपर से कलर पिक करके यहाँ पे उसी कलर में यहाँ पे कलरफुल हो गए हैं। तो ये काफ़ी अच्छा एक थीम वाला फीचर है जिससे कि आप जो है अलग स्टाइल की थीम यहाँ पे यूज़ कर सकते हो जो कि वॉलपेपर से मिलती जुलती हो। वैसे जैसे ही आप इसे ऑफ करके अप्लाई करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो वापस से जो है आप, आप ओल्ड वाले आइकॉन में आ सकते हो। यहाँ पे जो बाकी फीचर है जैसे शेप चेंज करना आर, आर प्लस आइकॉन में या फिर मटेरियल थीम का, ये सारे जो ऑप्शन है ओल्ड वाले ही। बस यहाँ पे जो बीटा ऑप्शन मैंने अभी आपको दिखाया वही यहाँ पे न्यू ऑप्शन है।
इसके अलावा अगर विजेट में आप जाते हो तो यहाँ पे सारे जो विजेट्स हैं ओल्ड वाले ही मिलते हैं। लेआउट का ऑप्शन भी यहाँ पे ओल्ड वाला ही है, बट न्यू फीचर जो है यहाँ पे आपको फोल्डर में मिलता है। आप देख सकते हो जैसे ही फोल्डर को लॉन्ग टैप मैंने किया, एनलार्ज फोल्डर का ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है। मीन्स दोस्तों फोल्डर को जो है आप विजिबल अच्छे से नहीं कर पाते हो realme UI 2.0 3.0 में आप देख सकते हो। तो यहाँ पे अगर आप इस एनलार्ज करते हो तो इसके अंदर जितने भी आइकॉन्स हैं आपको काफ़ी अच्छे तरीके से विजिबल हो जाएंगे। वापस से दोस्तों आप इसे ड्रैग करके कहीं पे भी रख सकते हो। तो यहाँ पे ये जो फीचर है काफ़ी अच्छा है, यूनिक फीचर है, जिसमें फोल्डर का साइज़ आप रिसाइज़ कर सकते हो। एंड अगर आपको वापस आना है तो यहाँ पे लॉन्ग प्रेस अगेन से कर दीजिए एंड श्रिंक फोल्डर पे टैप कर दीजिए। जैसे ही आप श्रिंक फोल्डर करोगे, फोल्डर अगेन से यहाँ पे जो है छोटा हो जाएगा। तो इसे आप इनलार्ज कर सकते हो और श्रिंक कर सकते हो और काफ़ी अच्छा यूज़फुल ऑप्शन realme UI 4.0 में आपको मिलने वाला है। एक और चीज़ दोस्तों जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आपको लग रहा है कि इस update में यानी realme UI 4.0 में गूगल डायलर से छुटकारा मिलेगा मैसेज से, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक फीचर मुझे अगेन से बहुत अच्छा लगा, स्क्रीनशॉट फीचर। अगर आप स्क्रीनशॉट लेते हो तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो कलरफुल यहाँ पे आपको पेंसिल्स वगैरह डिज़ाइंस वगैरह जो है आप यहीं से बना सकते हो। इवन दोस्तों यहाँ पे जो इसके कलर चेंज कर सकते हो। अगर आप पेन पे टैप करोगे तो जिस प्रकार की पेन पे आप टैप कर रहे हो उस तरह की यहाँ पे जो है आपको पेंसिल पेन आप यूज़ कर सकते हो। तो ये जो है काफ़ी यूज़फुल फीचर है जिसमें स्क्रीनशॉट में ही आप जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पे करेक्शन कर सकते हो, देन डायरेक्टली आप इसे यहाँ से सेव कर सकते हो। तो स्क्रीनशॉट जो है ये काफ़ी ज़्यादा नया हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा यूनिक हो चुका है। वैसे स्क्रीनशॉट की एपीके मैंने यहाँ से एक्सट्रैक्ट करके ले ली है, बट मोस्टली दोस्तों ये जो ऐप है अभी वर्क नहीं कर रही है। जब भी ये वर्क करेगी आपके साथ ज़रूर से शेयर करूँगा। बट इस update के बाद स्क्रीनशॉट जो है काफ़ी ज़्यादा यूनिक हो चुका है। अगर आप वीडियो में एडिट करना चाहते हो तो वीडियो एडिटिंग के लिए आपको वाटरमार्क का ऑप्शन भी अवेलेबल है, जिससे आप यहाँ पे पहले या बाद में एडिट कर सकते हो। वीडियो लेते समय भी वाटरमार्क ला सकते हो एंड अगर आपने वीडियो ले लिया है तो भी आप वाटरमार्क यहाँ पे एडिट कर सकते हो। इसके अलावा नोटिफिकेशन पैनल पे आपको एक मोड मिलेगा, जैन मोड। और दोस्तों ये जो कलेक्ट किया गया है जैन मोड, ये वन प्लस का फीचर है। वन प्लस कलर ओएस और realme UI को सब मिक्सअप कर दिया गया है। एंड भूल कर भी दोस्तों इस जैन मोड के अंदर मत घुसिएगा, क्योंकि फोकस मोड के ज़रा ही ये वर्क करता है, बट फोकस मोड में हम एग्जिट हो सकते हैं। इसमें अगर आप एक बार घुस जाते हो तो यहाँ पे एग्जिट होने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। जितनी देर तक यहाँ पे टाइमिंग चलेगी रिवर्स में आपको यहाँ पे रुकना पड़ेगा, इसका एग्जिट का कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो ध्यान से रखिएगा, अगर आपको ये update मिलता है तो जेन मोड पे एंटर मत होइएगा। फटाफट से कुछ सिस्टम ऐप के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे गेम्स में आप देख सकते हो जो वर्जन है।
4.7.0 और इसे भी मैं यहाँ पे Realme X7 में यूज़ कर रहा हूँ। अगर दोस्तों आपको यही वर्जन चाहिए तो इसके रिगार्डिंग मैं वीडियो बनाया है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके भी आप इसे ले सकते हो। बट यहाँ पे दोस्तों आप ऐप इन्फो को देख सकते हो, इसका यूज़र इंटरफेस भी यहाँ पे चेंज कर दिया गया है Realme UI 4.0 and 3.0 में। भाई गेम स्पेस में आपको एक नया वर्जन मिलता है 4.7.0, जिसमें ऑप्टिमाइजेशन आपको कुछ ज़्यादा ही देखने को मिलेंगे। इसके अलावा अगर यहाँ पे फ़ोन मैनेजर ऐप को यूज़ करते हो तो जैसे ही फ़ोन मैनेजर ऐप को मैं टैप करता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पे फोर सेवेंटी फाइव परसेंट जो है क्लीन अप का ऑप्शन दे रहा है। जैसे ही मैं ऐसे टैप करता हूँ, इन्फो में जाता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है। एंड इन्फो में जाके आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो 13.3 वाला एक नया वर्जन है, जिसमें आपको बहुत सारे ऑप्टिमाइजेशन एंड जो न्यू वायरस स्कैन है वो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो एंटीवायरस भी यहाँ पे अपडेटेड ही मिलेंगे। update के बाद कैलकुलेटर ऐप का जो यूज़र इंटरफेस है आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप वेदर यू ऐप जो है यूज़ करते हो तो उसका आपको यूज़र इंटरफेस बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो रेड डॉट यहाँ पे दिख रहा है एंड यहाँ पे जो सन है उसकी भी यहाँ पे पोजीशन दी हुई है। तो ये काफ़ी ज़्यादा डिटेल में आपको वेदर के बारे में बताएगा। ऊपर आप टेम्परेचर देख सकते हो ज़्यादा है तो यहाँ पे रेड डॉट है एंड यहाँ पे अगर बारिश वगैरह आ रही है या फिर लाइट ज़्यादा है, वेदर हॉट है, तो यहाँ पे भी डिटेल के साथ यहाँ पे एनिमेटेड आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वेदर ऐप में काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशन किया गया है, काफ़ी ज़्यादा वर्क किया गया है, जिससे वेदर ऐप जो है काफ़ी अच्छी यहाँ पे लगती है। रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर का जो यूज़र इंटरफेस है आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। एंड अगर आप रिकॉर्ड करते हो, स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो, तो यहाँ पे मैं लॉन्ग प्रेस करके आपको दिखा दूँ, यहाँ पे भी छोटे मोटे ऑप्टिमाइजेशन आपको देखने को मिलेंगे। थोड़े बहुत यहाँ पे फीचर भी ऐड किए गए हैं। चलिए सेटिंग का लुक भी देख लेते हैं। यहाँ पे कुछ आइकॉन्स वगैरह चेंज किए गए हैं। सेटिंग में दोस्तों अगर आप जाते हो तो यहाँ पे अलग अलग स्लॉट बना दिए गए हैं। यहाँ पे ओमोजी का ऑप्शन सबसे ऊपर है, टॉप पे है। तो यहाँ पे मैं आपको टैप करके दिखा दूँ कि यहाँ पे भी दोस्तों बहुत ज़्यादा यहाँ पे चेंजेस किए गए हैं। मतलब इस ओमोजी का जो ऑप्शन पहले मिलता था इसमें बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेशन किया गया है। वन टैप पे यहाँ पे अपनी खुद की ओमोजी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो एंड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में भी सेट इसे कर सकते हो। Realme UI 4.0 में पर्सनलाइजेशन सेक्शन उसे हटा दिया गया है और वॉलपेपर एंड स्टाइल इसका नाम दे दिया गया। अभी नाम यहाँ पे चेंज किया गया है, काम वही है। एंड AOD में आपको बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेशन देखने को मिलते हैं। डिस्प्ले यहाँ पे साइज़ जो है एक नया फीचर है। जैसे ही आप यहाँ पे लार्ज, स्टैंडर्ड एंड स्मॉल का ऑप्शन अवेलेबल है, तो जैसे ही आप लार्ज पे टैप करते हो ऊपर की तरफ जो स्टेटस बार है इसमें यहाँ पे आपको चेंजेस दिखेगा। लार्ज, स्टैंडर्ड एंड स्मॉल, इसके साइज़ को आप यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हो, जो भी आपको कन्वीनियंट लगे इस हिसाब से यहाँ पे जो है आप इसे सेट कर सकते हो। देन दोस्तों GT2 Pro device के लिए एज लाइटिंग इफेक्ट वाला जो फीचर है वो एज इट इज़ ही है, यहाँ पे आपको ज़्यादा चेंजेस नहीं मिलेंगे।
फिंगरप्रिंट एनिमेशन भी आप यहाँ पे देख सकते हो, सेम टू सेम मुझे ऐसा लगता है सेम वैसे ही है, क्योंकि जी टी टू प्रो मेरे पास नहीं है, बट यहाँ पे कुछ हो सकता है एक दो जो फिंगरप्रिंट एनिमेशन है न्यू वाले यहाँ पे दे दिए गए हों। वैसे जब स्टेबल update आएगा और भी यहाँ पे एनिमेशन मिलेंगे। क्विक सेटिंग वाला जो ऑप्शन था जिसमें आप यहाँ पे साइज़ वगैरह इसके चेंज कर सकते थे, स्टाइल वगैरह चेंज कर सकते थे नोटिफिकेशन पैनल के, ये सारे आपको ओल्ड ही मिलते हैं। इसके बाद कलर का ऑप्शन आता है, इसमें भी आपको जो ऑप्शंस मिलते थे कलर्स चेंजिंग के, शेडिंग के, या फिर अगर आप वॉलपेपर से कलर पिक करते हो, कस्टम कलर यूज़ करते हो, ये सारे जो ऑप्शंस है आपको पहले भी realme UI 3.0 में मिलते हैं। फॉन्ट एंड वॉलपेपर का जो फीचर है वो आपको सेम ही सेम पहले जैसा ही मिलता है। वॉलपेपर पे टैप करोगे तो आप थीम स्टोर में पहुंच जाओगे। मेन चीज़ दोस्तों एओडी कस्टमाइजेशन में बहुत ज़्यादा यहाँ पे वर्क किया गया है, चाहे वन प्लस हो, कलर ओ एस थर्टीन हो या फिर realme UI 4.0। यहाँ पे देख सकते हो बिटमोजी का ऑप्शन है, पोर्ट्रेट सिलेक्ट का ऑप्शन है, यहाँ पे कस्टमाइज आप एओडी कर सकते हो एंड यहाँ पे ओमोजी का ऑप्शन है। तो यहाँ पे जो बिटमोजी वाला जो फीचर है दोस्तों, ये एक्चुअल में यहाँ पे टाइप किया गया है स्नैपचैट से एंड यहाँ पे इसे यूज़ करने के लिए आपको लॉगिन करना पड़ेगा स्नैपचैट पे। एंड इसके बाद यहाँ पे आपको अपने फ़ोटो लेना पड़ेगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये आपकी बिटमोजी तैयार कर देगा। इसमें दोस्तों जो अगर आप चैटिंग वगैरह करते हो तो इसमें अपनी बिटमोजी जो है यूज़ कर सकते हो। बाकी सारे जो फीचर्स हैं वो स्नैपचैट में आपने यूज़ किए होंगे। इसके अलावा जो पोर्ट्रेट सिलेक्ट वाला ऑप्शन है ये भी आपको ओल्ड ही यहाँ पे देखने को मिलता है। थोड़े बहुत ऑप्टिमाइजेशन यहाँ पे आप कर सकते हो। Then यहाँ पे एओडी कस्टमाइजेशन का ऑप्शन ओल्ड वाला ही मिलता है एंड ओमोजी का जो है ऑप्शन, इसमें थोड़े से कस्टमाइजेशन और भी ज़्यादा कर दिए गए हैं। बहुत सारे वेरियस ऑप्शन मिलते हैं। ओमोजी जो है आपसे सेम टू सेम मिलती जुलती यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हो एंड इसे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में रख सकते हो। इनसाइड एओडी नाम का एक नया फीचर ऐड किया गया है। ये एक तरह का एओडी है। अगर इसके बारे में डिटेल में पढ़ोगे तो यहाँ पे जो है student at Parsons School of Design से इसे कोलैब किया गया है। एंड यहाँ पे दोस्तों ये इस तरह से वर्क करता है कि जितनी बार आप फ़ोन को अनलॉक करोगे ये जो है आपका डेली अनलॉक जो है इसे मेज़र करेगा। मीन्स सनराइज़ से लेके सनसेट तक यहाँ पे जो कलर बार है, यहाँ पे ऊपर की तरफ जो आप कलर बार देख रहे हो, इसमें यहाँ पे गैप आना चालू हो जाएगा। जब तक यहाँ पे आप यूज़ करते जाओगे, जितना ज़्यादा यूज़ करोगे उतना ज़्यादा यहाँ पे गैप आएगा, जिससे कि आपको पता चलेगा कि आपका यूजेस कम है या ज़्यादा। तो भाई यूज़फुल भी है और यूज़फुल नहीं भी, ज़्यादा कुछ नहीं बोल सकते इसके बारे में। बट ये है कि एक नया एओडी इनसाइड एओडी है एंड बहुत सारे और जो एओडी है यहाँ पे अवेलेबल है, जैसे कि पहले भी अवेलेबल हुआ करते थे।
तो भाई कुल मिला के ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो है इसमें बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेशन realme UI 4.0 में आपको देखने को मिल जाएगा। Home screen lock screen section में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे क्लॉक स्टाइल चेंज करने का ऑप्शन दिया है। दो तरह के क्लॉक स्टाइल दिए हैं जिससे कि वन टैप पे आप क्लॉक स्टाइल चेंज कर पाओगे। बाकी डार्क मोड आपको वही मिलते हैं जो कि तीन डार्क मोड चले आ रहे हैं, enhance, medium and gentle. And इस तरह से डार्क मोड आप यूज़ कर सकते हो, कोई नया डार्क मोड यहाँ पे इंट्रोड्यूस नहीं कराया गया है। हाँ, realme UI 4.0 में बैटरी सेक्शन को अगर आप देखोगे तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिलेंगे। मीन्स दोस्तों यहाँ पे आप ऊपर की तरफ देख सकते हो जो ग्राफ पहले ग्रीन ही दिखाई देता था वो यहाँ पे अभी कुछ रेड एंड और भी यहाँ पे सेट्स लिए हुए हैं। अगर मैं इससे कंपेयर करूँ realme UI 3.0 2.3.0 से, तो यहाँ पे आप देख सकते हो realme UI 4.0 में एज़ कंपेयर टू 3.0 काफ़ी ज़्यादा डिटेलिंग के साथ अब यहाँ पे बैटरी ग्राफ आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा डिजिटल वेलबींग का जो फीचर है जो कि बहुत पहले से चला आ रहा है, इसे भी ऑप्टिमाइज़ यहाँ पे किया गया है। अबाउट फ़ोन के बारे में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। Then यहाँ पे सबसे लास्ट में रियलमी लैब का ऑप्शन मिलता है। हार्ट रेट मॉनिटरिंग वाला जो फीचर है यहाँ पे पहले से ही है, और भी यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा फीचर इन फ्यूचर देखने को मिलेंगे, बट अभी जो है यहाँ पे ओल्ड ही फीचर है। स्पेशल फीचर का जो यहाँ पे एक टैब अलग से जोड़ दिया गया है, इसमें सारे फीचर्स जो हैं आपको ओल्ड वाले ही दिख रहे हैं, तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ डिटेल में नहीं बताऊंगा। Split screen, flexible window, quick return, quick launch और smart side bar, kid space, ये सब जो है ओल्ड ही है। यहाँ पे दोस्तों एयर जेस्चर वाला जो फीचर था जो कि मैंने ओप्पो रेनो 8 प्रो में दिखाया था वो यहाँ पे नहीं मिला है। मे बी OTA update के थ्रू एयर जेस्चर फीचर मिल जाएगा। बात करते हैं कैमरा यूज़र इंटरफेस की, तो भाई यहाँ पे जो GT2 Pro में सारे जो फीचर्स मिलते हैं यहाँ पे वही फीचर है, कोई भी एक्स्ट्रा फीचर्स नहीं प्रोवाइड किया गया है। बट जो जूम का आइकॉन realme UI 3.0 में हमें मिलता था, आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे पॉइंट के थ्रू हमें बताया जा रहा है, तो हो सकता है ये छोटा मोटा यहाँ पे चेंजेस किया हो। बाकी जो GT2 Pro में जो फीचर्स मिलते हैं वही सेम फीचर्स यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं, कोई भी एक्स्ट्रा फीचर realme UI 4.0 में नहीं मिला है। तो ये थे सारे फीचर्स जो कि Realme GT2 Pro device में मिले हैं एंड यही सारे features Realme 9 Pro Plus 5G device में बीटा update में मिलने वाले हैं। कुछ बड़े अपडेट्स आ सकते हैं जो कि चाइना में यहाँ पे जो AOD customization है एंड वॉलपेपर है, लाइव वॉलपेपर, एंड यहाँ पे जो ओमेजी है उसमें बहुत बड़े चेंजेस किए गए हैं। ये update आपको एक्स्ट्रा जो update मिलेंगे बीटा update के बाद में उसमें चेंजेस हो जाएंगे। जब भी कुछ नया update आता है आपको इस चैनल पे पहले वीडियो मिल जाएगा। एंड then दोस्तों यहाँ पे अक्टूबर के मंथ में GT Neo 3T device, Realme 9 Pro 5G device और 9i 5G device को भी update मिलना बाकी है। इसके रिगार्डिंग वीडियो भी चैनल पे अपलोड हो जाएंगे। एंड यहाँ पे सिस्टम APK भी आपको चैनल पे मिल जाएगी, जिसे एक्सट्रैक्ट हमने किया है, आप अपने ओल्ड डिवाइस में भी इसे यूज़ कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको मिल जाएगी, update के लिए जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। फिलहाल दोस्तों कोई डाउट क्वेश्चन है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद बोलते रहिए, वंदे मातरम।